सो हेलो गाइज, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके YouTube channel flying shorthand zone में। सो गाइज, आज हम Bihar Vidhan Sabha Sachivalaya की वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। आशुलिपि शॉर्ट हैंड की तीन पोस्टों पर वैकेंसी निकली है और अगर मैं स्टेट वाइज ग्रेड पे की बात करूं तो बहुत अच्छा है। सीधा आपका शॉर्ट हैंड है प्लस आपकी टाइपिंग है, कोई रिटन एग्जाम नहीं है। ठीक है, तो पहला आपकी पोस्ट है प्रतिवेदक, ठीक है, यानी कि रिपोर्टर। दूसरा आपका निजी सहायक यानी private secretary, और तीसरा आपकी पोस्ट है आशुलिपि यानी स्टेनोग्राफर। तो तीन पोस्टें हैं। सबसे पहली चीज इस वैकेंसी की, अगर आप हिंदी जानते हैं तो ही ये आपके लिए है, अदरवाइज ये आपके लिए नहीं है। केवल और केवल हिंदी आशुलिपि के लिए। ये डिपेंड नहीं करता कि आपको क्या आती है, ऋषि या फिर मानक या फिर कोई और, लेकिन हिंदी वालों के लिए पंद्रह दो तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। फीस पंद्रह सत्रह दो तक है और उनतीस तारीख से यानी कल से ये शुरू हो चुका है। ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन है। तो चलिए डिटेल में बात करते हैं वैकेंसी की बारे में। तो सबसे पहले जो आपका रिपोर्टर है प्रतिवेदक, इसका वेतन है नौ, यानी कि चौवन सौ ग्रेड पे। दो चौवन सौ ग्रेड पे पे होते हैं, एक होता है नौ, एक होता है टेन। तो इसमें नौ है चौवन सौ ग्रेड पे। बाकी आपको जो भी एडमिसिबल एच आर ए या टी ए डी ए जो भी है वो भी दिया जाएगा। प्लस private secretary के लिए सेवन यानी कि चौवालीस हज़ार नौ सौ यानी छियालीस सौ, और चौबीस सौ ग्रेड पे आशुलिपि के लिए है। ठीक है, पहली चीज़ तो ये सैलरी बहुत अच्छी है तीनों की, और private secretary और प्रतिवेदक की तो वाकई में बहुत अच्छी है। लमसम लमसम आप नब्बे एक लाख के आसपास जाएंगे, ठीक है, प्रतिवेदक में। चलिए इसके बाद हम बात करें टोटल वैकेंसी की, तो टोटल तेरह वैकेंसी है रिपोर्टर में। ठीक है, तेरह वैकेंसी आपकी रिपोर्टर में है, और private secretary की आपकी टोटल चार वैकेंसी है और स्टेनोग्राफर की आपकी टोटल पांच वैकेंसी है। इन सभी वैकेंसियों के लिए आपके पास सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन उसके साथ साथ प्रतिवेदक के लिए शॉर्ट हैंड की स्पीड 150 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए। ठीक है, पांच मिनट की डिक्टेशन होगी। private secretary के लिए 100 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए और आशुलिपि के लिए 80 शब्द प्रति मिनट होने चाहिए। इन तीनों वैकेंसी की एक कॉमन चीज यह है कि आपको टाइपिंग टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही पास करना पड़ेगा। ठीक है, प्रतिवेदक के लिए है 35 और private secretary यानी निजी सहायक और आशुलिपिक के लिए है तीस तीस की स्पीड, यानी दोनों में ही आपको पास होना पड़ेगा। इसमें सिलेक्शन कैसे होगा उसकी भी बात कर लेते हैं। तो देखिए, सिलेक्शन के इसमें दो क्राइटेरिया हैं।
ठीक है, सबसे पहले आपका आशुलिपि होगा हिंदी का, और आशुलिपि में जो पास होंगे, मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है या अर्हता है उसके आधार पर, उनका ही हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण कंप्यूटर आधारित जो होगी उसकी जांच की जाएगी। ठीक है, फाइनल मेरिट आपकी इन्हीं दोनों के बेस पे बनाई जाएगी। अब जो आशुलिपि, जो हिंदी की परीक्षा होगी, आशुलिपि हिंदी, वो आपकी पाँच मिनट की होगी, यानी 150 के हिसाब से 750 वर्ड प्रतिवेदक में, और निजी सहायक में 500 और 400 आपकी होगी आशुलिपि में। जो एरर है यानी कि त्रुटियों की जो गलतियां माफ होंगी वो केवल और केवल 10% की छूट होगी। 10% से अगर आप ज़्यादा करते हैं तो आप पास नहीं कर पाएंगे आपका आशुलिपि का परीक्षा। ठीक है, तो आपकी जो मिनिमम छूट प्रतिशत है वो दस, दस प्रतिशत है तीनों के लिए। ठीक है, और जो इनमें पास होंगे उन्हीं को, उन्हीं की हिंदी और अंग्रेजी टंकण की जो परीक्षा है उसकी जो जांच है वो करी जाएगी। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, देखिए बिहार के इस वैकेंसी में आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपका जो आशुलिपिक अनुवाद होगा वो टाइप्ड नहीं होगा, वो आपको अपने हाथों से लिखना होगा और उसकी शुद्धता के आधार पर ही, ठीक है, जो आप हाथ से लिखेंगे उसकी शुद्धता के आधार पर ही आपकी जो है फाइनल मेरिट डिसाइड की जाएगी। ठीक है, आपकी फाइनल मेरिट जो है वो डिसाइड की जाएगी, यानी कि आपको जो डिक्टेशन हिंदी में बोली जाएगी आपको उसे हैंड रिटन लिखना है और उसके बाद आपकी जो एरर परसेंटेज है उसके आधार पर आपको फाइनल मेरिट में बुलाया जाएगा। लेकिन उन्हीं लोगों को टाइपिंग भी कराई जाएगी जो आशुलिपि परीक्षा में पास होंगे, उत्तीर्ण होंगे 10% की मिनिमम छूट के अंदर अंदर। सो गाइज, इतना ही था इस वैकेंसी में, और अच्छी वैकेंसी है। जो होम स्टेट जिनका बिहार है उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है, और जो अदर स्टेट से हैं वो भी चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। कुछ में वैकेंसी नहीं है यूआर की, कुछ में है। ठीक है, तो निजी सचिव में आई थिंक दो वैकेंसी है यूआर की, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइज, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you so much.